हेलो गाइज वैलकम टू आवर चैनल तो आज हमारे पास है मारूत्ती सुजुकी अल्टो 800 जिसके आज हम सर्विस करेंगे यह चली हुई है ओनली 55,000 तो आज हम दिखाते क्या क्या चीज चेंज होने वाले हैं तो इसमें अभी ओल ड्रेंड कर रहे हैं और निकाल रहे हैं इ इंजन ओईल और ओयल फिल्टर हमने खोल लिया है इसका गाड़ी डाउन करी है अभी हमने और उपर की फिटिंग खोल रहे हैं जिसमें हम यह एयर फिल्टर बोड़ी कोल रहे है ठीक है गाईज यह है पुराणा वाला एयर फिल्टर जोगी बहुत बुरी कंडिशन हो रखी है और यह एयर फिल्टर बोड़ी देखो बरी बड़ी है मक्खियों से दूल मिट्टी से तो अभी हम इसको रिप्लेस करेंगे नए वाले से अभी इसके स्पार्क प्लग हम खोल रहा है स्पार्क प्लग कंडिशन दिखाएंगे हम आपको यह देखो अभी इस लास्ट सर्विस पे चेंज हुए थे तो यह वाला थोड़ा रश्टी हो रहा है तो इसके उन तीनों प्लग को हम प्रोपरली साफ करके और इस प्रिटिं कूल्एंट तो है भी इसमें रेडियाटर में पाणी हुए है और वो भी रस्ती पानी है कितने टाइम से कूलेंट नहीं डलवाया कर्श्मर नहीं पता एंए इससके क्या होता है की काफे टाइम था नेया पिटिंग कर दिया मारुती सुजूकी का जैन्वन यह एयर फिल्टर बोड यह जो पिटिंग कर रहे हैं इसमें यह नीचे टाइट कर दिया यह अभी देखो प्रोपर लिया हम स्पार्प्लग को साफ कर रहे हैं प्रोपर बढ़िया तरीके से पैट्रोल से इसमें रश्ट नहीं रहने देंगे ये है मारुति सुजुकी एक स्टार जीरो ट्वंटी फूली सिंथेटिक इंजन ओल जो अभी अल्ट्वार्ट समें डालेंगे ये थ्री सिलेंटर इंजन है तो इसमें ओनली थ्री लिटर इंजन ओल आयागा तो ये शाड़े तीन की है इ कि अभी कूलेंट अबने जो इसमें रश्ट बन रहा था वह निकाल दिया है अब हमने तो इसको दुबारा पानी से डाल के साफ करेंगे ताकि रेडियेटर में कोई रश्ट ना रहे है इसकी अन्यम्य चैक कर रही है ब्रेकपट ठीक है कैलिपर पिन में ग्रीस खत्म हो चुकी है जिसकी काईट थोड़ी सी अलकी सी आवाज आ रही है यह देखो कैलिपर यह होती ऐसमें इसके अंदर रष्ट के अंदर ग्रीस होती है जो कि बिल्कूल भी खत्म है शुकी पड कैलिपर पिन लगा दिया हमने और टाइब कर रहे हैं यह देखो रेडियेटर को अच्छे दिर क्लीन कर रहे हैं यह पिछले ब्रेक्षू है ड्रम है जो भी खोल के साफ करेंगे अभी कंडिशन दिखाएंगे कैसी है जोने वाड़ी है यह नहीं है अब ठीक है ब्रेक्षी अभी इसके आप अच्छी कंडिशन में तो इसको प्रोपर तरीके से साफ करके और फिटिंग कर देंगे अच्छी को सब्सक्राइब करें तो इसके इसको कुणियों करें यह यह क्लीन होने के बादस पाईब की कंडिशन काफी अच्छा साफ हो चुगा है रस्ट बिल्कुल खतम हो गया है फिटिंग अश्पार्ट की फिटिंग कर रहे भी और यह स्मार्क प्लब प्रिट हो चुकिए अबने अब इसमें रेडियेटर में पूरा कर दिया है इसको तोप अप कर रहे हैं अब यह एयर फिल्टर गोली को पर लिपिटिंग कर रहे हैं और यह फाइनली अपनी गाड़ी सर्वीस हो चुकी है थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू